नंबर फिफ्टीन करेंगे। बेटा यहाँ और इस वर्कशीट में हम सामाजिक और राजनीतिक जीवन के चैप्टर फाइव पंचायती राज को और इस वर्कशीट का टॉपिक है ग्राम पंचायत। यहाँ पर बेटा एक इमेज भी दिखाई गई है आपको, ग्राम पंचायत की इमेज है जिसमें गांव के लोग हैं और ये यहाँ पर एक ग्राम सभा हो रही है। इन सब के बारे में हम इस वर्कशीट में भी पढ़ेंगे। सो लेट्स स्टार्ट बच्चों। बेटा पंचायती राज व्यवस्था एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा लोग अपनी सरकार में भाग लेते हैं। बेटा जो हमारी गवर्नमेंट होती है वो तीन लेवल पे रूल करती है। पहला होता है बेटा सेंट्रल लेवल पे, एक होता है हमारा स्टेट लेवल पे और एक होता है हमारा लोकल लेवल पे, यानी कि केंद्रीय स्तर पर, राज्य स्तर पर और स्थानीय स्तर पर। तो जो हमारे लोकल लेवल पे है बेटा, इसमें भी दो टाइप की होती है। एक तो होती है हमारी गांव में, विलेज में, और एक होती है शहर में, यानी कि सिटी में। तो लोकल में स्थानीय लेवल में एक तो ग्राम में होती है और एक होती है शहर में सरकार। तो जो हमारी पंचायती राज व्यवस्था है उसमें भी ये एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें लोग जो है अपनी सरकार में भाग लेते हैं। और जो गांव के स्तर पर जो ये व्यवस्था होती है उसे ही हम क्या कहते हैं, ग्राम पंचायत। यानी कि ग्राम के स्तर पर जो सरकार है ये हमारी, ये इस व्यवस्था को हम क्या कहेंगे, ग्राम पंचायत। एक ग्राम पंचायत जो होती है बेटा वो कई छोटे क्षेत्रों यानी कि वार्ड, इन छोटे क्षेत्रों को हम वार्ड कहते हैं, तो वार्डों में बटी होते हैं, कई सारे वार्ड्स में बटी होती है। प्रत्येक वार्ड यानी कि हर एक वार्ड का अपना एक प्रतिनिधि जो है वो चुनते हैं। हर एक वार्ड अपना एक प्रतिनिधि चुनते हैं चुनाव के द्वारा, जिसे हम वार्ड पंच के नाम से जानते हैं। और जो ग्राम सभा है बच्चों, एक पंचायत के क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्क, जो ग्राम सभा है वो पंचायत के क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्क यानी कि जो भी व्यक्ति जिसकी आयु जो है अट्ठारह वर्ष है या उससे ज़्यादा है, जिसको वोट देने का अधिकार है और जिसका नाम जो है गांव की मतदाता सूची में, वोटर लिस्ट में है, तो उनकी सभा होती है। ग्राम सभा के सभी सदस्य मिलकर किसका चुनाव करते हैं बच्चों, सरपंच का। तो ग्राम सभा के सभी सदस्य मिलकर सरपंच का चुनाव करते हैं और सरपंच जो होता है बेटा वो हमारी पंचायत का मुखिया होता है, हेड होता है पंचायत का। वार्ड पंच और सरपंच मिलकर ग्राम पंचायत का गठन करते हैं। कितने साल के लिए? पाँच साल के लिए। तो ग्राम पंचायत का जो गठन होता है वो पाँच साल के लिए किया जाता है। ग्राम पंचायत का एक सचिव भी होता है बेटा। जो ग्राम पंचायत का जो सचिव है, ग्राम सभा का भी सचिव उसे कहते हैं, वो ग्राम सभा का भी सचिव होता है। जो ग्राम सभा का ये जो सचिव है इसका चुनाव नहीं होता, यानी कि लोगों के द्वारा चुना नहीं जाता है।
सरकार जो है इसको अपॉइंट करती है, उसकी नियुक्ति करती है और सचिव का काम होता है कि ग्राम सभा की बैठक को बुलाना। जब भी ग्राम सभा की बैठक होगी तो सचिव उस ग्राम सभा की बैठक को बुलाएगा और उस ग्राम सभा में जो भी चर्चा होती है, जो भी डिसीजंस लिए जाते हैं, उनका रिकॉर्ड रखना सचिव का कार्य होता है। अब यहाँ पर हम question आंसर्स को डिस्कस कर लेते हैं बेटा। हमारा पहला question है बच्चों, ग्राम पंचायत का गठन कितने वर्षों के लिए होता है? तो इसका answer है बच्चों, ग्राम पंचायत का गठन पाँच साल के लिए होता है। सेकंड question है बच्चों, गांव स्तर पर पंचायती राज व्यवस्था का नाम क्या है? इसका answer है गांव स्तर पर पंचायती राज व्यवस्था का नाम ग्राम पंचायत है। थर्ड question है बच्चों हमारा, ग्राम पंचायत के सचिव के क्या-क्या कार्य होते हैं? इसका answer है बच्चों, ग्राम पंचायत के सचिव के कार्य निम्नलिखित हैं। पहला, ग्राम सभा की बैठक बुलाना। सेकंड, ग्राम सभा में हुई चर्चा और निर्णयों का रिकॉर्ड रखना। अब यहाँ वर्कशीट के एंड में हमें एक संदेश दिया गया है कोविड से संबंधित। कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध जंग में सुरक्षित रहने के लिए मास्क पहने। तो बच्चों, हम सभी को कोरोना से बचने के लिए, कोविड नाइन्टीन से बचने के लिए मास्क पहनकर रहना चाहिए। यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। I hope बच्चों आपको ये वर्कशीट समझ में आ गई होगी। अगर आपको वर्कशीट समझ में आ गई है, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। और हाँ बच्चों, अगर आपको कोई भी चीज़ समझ नहीं आई है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाय बाय बच्चों, हैव अ गुड डे प्यारे बच्चों।